अस्सलाम वालेकुम। बारिश का मौसम हो चुका है शुरू और कपड़े फैलाने की दिक्कतें क्या आपको भी हो रही हैं? तो बिल्कुल भी परेशान मत होइए, क्योंकि बहुत सारे लोगों के ना घर छोटे-छोटे होते हैं और उनको कपड़े सुखाने की बहुत दिक्कतें होती हैं, ख़ास तौर से बारिश के मौसम में। और उसके लिए वो लोग महंगे-महंगे स्टैंड लेकर आते हैं और अपने जेब को बहुत ज़्यादा परेशान कर देते हैं। तो आपको अपनी जेब को परेशान करने की ज़रूरत नहीं है। आप मेरी वीडियो को देखिए। आप लोगों के लिए एक आज ऐसा तरीका लेकर के आई हूँ कि आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और घर बैठे ही आप एक ऐसा स्टैंड तैयार कर लेंगे कि जिससे आप अपने कपड़ों को सुखाने के लिए ना बिल्कुल भी परेशान नहीं हो पाएंगे बारिश में। तो मैंने देखिए यहाँ पर एक ढक्कन ले रखा है और ये जो ढक्कन है ना, एक डिब्बा रखा हुआ था मेरे पास काफ़ी बड़ा सा, जो कि ख़राब हो चुका था, तो उसका ढक्कन काफ़ी दिनों से रखा हुआ था। तो बस आज उसी का एक स्टैंड बना करके हम आप लोगों के लिए तैयार करेंगे। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, फुल वीडियो वॉच कीजिएगा आप लोग, ताकि आप लोगों को पता चल सके कि मैंने स्टैंड किस तरीके से बनाया। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है ये। तो ये देखिए मैंने ना सेंटर में पहले चार जो है ना होल कर दिए हैं और उसके बाद में किनारे किनारे में थोड़ी थोड़ी डिस्टेंस पर फिर मैंने होल कर दिए थे इसमें। और उसके बाद में जो है ये मेरे पास धागा रखा हुआ, फीता रखा हुआ था, तो वो हम इसमें डाल देते हैं। आप इसकी जगह पे ऊन यूज़ कर सकते हैं, आपके पास में कोई और धागे वगैरह हो ना, मोटे धागे जो मजबूत धागे हों, वो आप यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास में डोरी रखी हुई थी तो इसी को हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। और उसके बाद में ना हम ये आप देख सकते हैं कि किस तरीके से मैं इस डोरी को जो है ना डब्बे के ढक्कन के ऊपर फिक्स कर रही हूँ। ये देखिए अब नीचे के साइड में हम इसमें गांठ लगा लेंगे और उसके बाद में सेम इसी मेज़रमेंट का, सेम इसी साइज़ का हम आ, ये धागा ये कट कर लेंगे और एक धागा हम इसी साइज़ का और कट कर लेंगे। और उसके बाद में आ, चारों तरफ मतलब कि जो चार होल मैंने कर रखे हैं सेंटर में, उनमें हम ये धागों को इंसर्ट करके और उसके बाद में उसमें हम गांठ लगा देंगे। आप लोग ना मेरी बातों को सुनने से ज़्यादा वीडियो पे ध्यान दीजिएगा ताकि आप लोगों को पता चल सके कि मैंने डोरी कहाँ पर किस तरीके से लगा करके और कहाँ पे गांठ लगाई है। तो ये देखिए चारों डोरियाँ मैंने इसमें लगा दी हैं, इंसर्ट कर दी हैं और उसके बाद में ना इन सबको चारों डोरियों को इकट्ठा करके और हम एक फिर से मजबूत सी गांठ बांध लेंगे ताकि जो है ना ये जो स्टैंड हम बना रहे हैं ये काफ़ी मजबूत हो जाए। और ये काफ़ी मजबूत बनता भी है। आप चाहें तो इसमें अपने सारे के सारे कपड़े भी डाल सकते हैं, आप इसमें बहुत सारे होल कर सकते हैं। मैंने तो फ़िलहाल छः से सात ही होल कर रखे थे। आप चाहें ना तो बड़ा डिब्बे का ढक्कन भी ले सकते हैं और उसको भी सेम तरीके से आप एक स्टैंड बना सकते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया तरीके से बैलेंस हुआ है ना ये। अब आपको क्या करना है वो मैं भी आप लोगों को बताती हूँ। और बहुत सारी बहनें ना बहुत परेशान होती हैं कि जब बारिश शुरू होती है, बारिश का मौसम ऐसे तो रहमत लेके आता है, लेकिन जब हम लोगों को ना दिक्कतें शुरू हो जाती हैं तो फिर बारिश ही बड़ी बुरी लगने लग जाती है। लगता है कि ये बारिश कब रुकेगी और हमारी परेशानियां कब ख़त्म होंगी, क्योंकि कपड़े बहुत सारे इकट्ठे होते चले जाते हैं और जब आप घर में उनको कमरे के अंदर पंखे के नीचे फैलाते हैं तो उसमें से एक महक भी आने लगती है। उस महक से भी जो है ना छुटकारा पाने का मैं आप लोगों के लिए बहुत जल्दी एक वीडियो लेकर के आऊँगी। उस वीडियो को देखने के लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा ताकि आपको पता चल सके कि आप बारिश के मौसम में कपड़ों में से जो महक आ रही होती है ना उसे छुटकारा कैसे पाएँ। तो ये देखिए मैंने सेम मेज़रमेंट के ना ये डोरी को जो है कट कर लिया है। जितना मैंने इसमें होल किए हुए थे उतनी डोरियों को मैंने इसमें कट कर लिया है। तो सेम तरीके से जैसे हमने ये नीचे गांठ लगाई थी, अब यहाँ पे हम उल्टा प्रोसेस करेंगे। इसी तरीके से हम डोरी डालेंगे और गांठ हमारी जो रहेगी ना वो ऊपर के साइड रहेगी, इस बात का आपको ध्यान देना है। तो ये देखिए हम इसमें गांठ को लगा दे रहे हैं। मेरी डोरी जो है ना काफ़ी मोटी थी और जो इसमें होल था वो काफ़ी पतला था, तो इसी वजह से मुझे स्क्रू ड्राइवर से यानी कि पेचकस से मेरे को इसको जो है ना इसमें इंसर्ट करना पड़ रहा है। बड़ा थोड़ा सा ताकत लग रही है। अगर आपके पास में ऊन हो, ख़राब या पतली डोरी हो तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे जूट वाली डोरी जो होती है ना, आप उसको भी इसकी जगह पर यूज़ कर सकते हैं, वो भी काफ़ी मजबूत होती है। तो ये देखिए हम जो है ना इसमें गांठ लगा देंगे, नीचे के साइड में नहीं लगाएंगे। मैं आपको दिखा रही थी कि उधर साइड में आपको गांठ नहीं लगानी है, आपको गांठ इधर साइड में लगानी है। तो सेम प्रोसेस रहेगा, बस उल्टा रहेगा। आपको जो आपने पहले जो सेंटर में जो डोरियाँ डाली थी चार, उसकी गांठ नीचे रहेगी और ये जो अलग-अलग से डोरी डालेंगे ना इसकी गांठ ऊपर से रहेगी। और ये आप ध्यान दीजिएगा, इसको गड़बड़ मत कीजिएगा। और मेरी वीडियो को ना आप ध्यान से देखिए, मेरी बातों को कम सुनिएगा, वीडियो को ज़्यादा देखिएगा ताकि आपको समझ में आ सके कि कहाँ पर किस तरीके से क्या प्रोसेस किया है मैंने। तो ये देखिए सारी डोरियाँ मैंने इसमें डाल ली हैं और ये बहुत ही मजबूत सा हमारा एक स्टैंड बन करके तैयार हो चुका है। अब हम आपको बताएंगे कि अब हम आगे इसमें क्या करेंगे। तो जी ये जो है ना इस तरीके की क्लिप्स हमारे पास में रखी होती हैं जो कि कपड़े सुखाने में काम आती हैं। इनको क्या करना है आपको कि इसमें आपको इसको बांध लेना है। मेरी डोरी जो है ना वो थोड़ा मोटी थी और ये जो क्लिप्स है ना इसमें इतना जगह नहीं थी कि इसमें अच्छे से इंसर्ट हो पाए। तो फिर मैं पहले कोशिश कर रही थी कि शायद है कि इसके अंदर हो जाए ये, लेकिन नहीं हो पाया। तो फिर मैंने ज़्यादा मेहनत करना सही नहीं समझा। मैंने ना इसका एक पैर लिया और उसको डोरी में बांध लिया। और ये जो पैर मैंने इसका बांधा है ना ये भी बहुत मजबूत हो गया। आप ये, ये मत समझिएगा आप लोग कि ये निकल जाएगा, जी नहीं, ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। मैं भी आप लोगों को लाइव रिजल्ट दिखाऊंगी इसका कि ये कितना मजबूत हो चुका है, कितने मोटे-मोटे कपड़े आप इसके ऊपर डाल सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं निकलेगा, बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। और आप आराम से बारिश के मौसम में सारे कपड़ों को ना इसमें लगा करके और आप फ़ैन के नीचे सुखा सकते हैं, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होने वाली। जिनके घरों में छोटे-छोटे बच्चे होते हैं ना, सबसे ज़्यादा दिक्कतें उनको होती हैं क्योंकि उनके यहाँ कपड़े बहुत सारे निकलते हैं। मैंने इस प्रॉब्लम को फेस किया हुआ है तो मुझे मालूम है कि बहुत ज़्यादा दिक्कतें होती हैं मम्मियों को अपने बच्चों के कपड़े सुखाने के लिए। तो ये देखिए हम सारी की सारी क्लिप्स को एक एक पैर को ना इसमें खूब अच्छे तरीके से मजबूत करके बांध दे रहे हैं। और इसी तरीके से आपको भी इसमें खूब अच्छे तरीके से बांध देना है। और ये बड़ा ही मजबूत सा एक स्टैंड बन करके हमारा तैयार हो गया है। और आप लोगों से एक गुजारिश और करना चाहेंगे कि जितने भी लोग New मेरे वीडियो पर आए हैं, New मेरे चैनल पे आए हैं, वो लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लिया करिए। आप लोग वीडियो तो वॉच कर लेते हैं लेकिन सब्सक्राइब करना शायद आप लोग भूल जाते हैं, तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा आप लोग मेरे चैनल को, ताकि आपको मेरी सारी की सारी न्यू वीडियो सबसे पहले मिल सकें। और अभी मेरी एक वीडियो और आने वाली है कि बारिश के मौसम में आप अपने कपड़ों से जो बारिश वाली महक आती है ना, सीलन वाली थोड़ी सी, उसको कैसे दूर करें, तो वो बड़ी ज़बरदस्त सी जो है ना आ, मैं आप लोग के लिए ट्रिक लेकर के आऊँगी, टिप लेकर के आऊँगी। और जितने भी tips मैं आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ वो सारे के सारे tips ना मैं खुद फॉलो करती हूँ और उसके बाद ही मैं आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ। ऐसा नहीं है कि आप लोग के साथ में शेयर कर दिया और उसके बारे में मुझे खुद उसके रिज़ल्ट्स के बारे में नहीं पता है, तो ऐसा नहीं करते हैं। जो भी चीज़ें मैं खुद यूज़ करती हूँ अपने डेली लाइफ में वही मैं आप लोगों को भी बताती हूँ, ताकि मेरी जो और बहनें हैं जो परेशान हो रही हैं, जो उन पर, उन प्रॉब्लम्स को फेस कर रही हैं जिनको कि मैं फेस कर रही हूँ, तो उनको उन सब चीज़ों से छुटकारा मिल सके। ये देखिए हमने सारी की सारी क्लिप्स जो है ना वो इसमें लगा दी हैं और ये बड़ी मजबूत, देखिए मैं इसको खींच के भी आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल भी ये निकल नहीं रहा है। अब हम इसको टांग देंगे। आप कहीं भी टांग सकते हैं, फ़ैन के नीचे टांग दीजिए या आप अपने कमरे में कहीं पे कोई रॉड हो आप वहाँ पे लगा सकते हैं। मैं तो आपको किचन में ही लगा करके दिखा रही हूँ अपने। तो ये देखिए कितना मजबूत से बनकर तैयार हो चुका है और कितना खूबसूरत भी लग रहा है ना, बिल्कुल ही बुरा नहीं लगेगा जब आप इसको अपने कमरे में डालेंगे तो। अब इसमें हमने कपड़े टांग दिए, ये भी मैंने ना इसमें मोज़े लगा दिए हैं, सारे के सारे गीले मोज़े हैं, आप ये मत सोचिएगा कि सूखे मोज़े हैं, इसलिए हल्के जी नहीं, ये गीले मोज़े हैं। और मोज़े जब गीले होते हैं ना तो उनका वेट बढ़ जाता है, उससे कपड़े गीले जब होते हैं तो उसका वेट बढ़ जाता है। तो मैंने गीले कपड़े इसमें फैला रखे हैं क्योंकि बाहर हो रही है बारिश और मैंने अपने कपड़ों को सुखाना था तो मैंने स्टैंड बनाना था और इसीलिए मैंने आपके साथ में भी वीडियो शेयर कर दी कि जो भी मेरी बहनें इस परेशानियों को फेस कर रही हैं उनके लिए भी ये कुछ यूज़फुल हो सके। तो उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी, मेरा आज का आइडिया पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जो New है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स रिलेटिव्स में मेरी वीडियोस को शेयर कीजिएगा ताकि जो भी इन परेशानियों से दो चार हो रहे हैं ना तो उनको भी इससे छुटकारा मिल सके। छोटा सा प्यारा सा कमेंट ज़रूर से कीजिएगा जिसमें बताइएगा कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।